Good morning to everyone. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्थ का सेकेंड चैप्टर सॉल्यूशन का लेक्चर नंबर थर्टीन, जिसके अंदर की पढ़ेंगे कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी का फोर्थ नंबर जो है कि ऑस्मोटिक प्रेशर। तो ये ऑस्मोटिक प्रेशर क्या है और इसको जानने के, जानने से पहले इसका जो कुछ बेसिक कंसेप्ट है जैसे कि डिफ्यूजन और ऑस्मोसिस, उसके बारे में हम इसके चर्चा करेंगे। और ये जो फर्स्ट कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी था relative lowering of vapour pressure, second था तुम्हारा एलिवेशन ऑफ बॉइलिंग पॉइंट, और थर्ड जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी था वो डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट। ये तीनों ही लेक्चर का जो है ना इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वो भी आप जरूर देखें ताकि आपको वहाँ से काफ़ी कुछ कंसेप्ट मिलेगा और बूस्टअप होगा एनर्जी। हालांकि इसका कोई भी कनेक्शन उन तीनों ही कंसेप्ट से कुछ भी नहीं है, तीनों में कुछ ना कुछ लिटिल बिट सिमिलैरिटीज थे, लेकिन यहाँ वो ऐसा कोई खास कनेक्शन नहीं है। जहाँ थोड़ा बहुत, अब जाहिर सी बात है यार टेंथ क्लास पढ़ रहे हो तो नाइन्थ का कंसेप्ट थोड़ा बहुत लग जाना अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ वो खास रिलेशन नहीं है, नभी पढ़ेंगे तो ये समझ में आने ही वाला है आपको। तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं कि डिफ्यूजन क्या है। डिफ्यूजन समझोगे ऑस्मोसिस समझ में आ जाएगा। ऑस्मोसिस तो बहुत जबरदस्त चीज़ है। देखो डिफ्यूजन क्या होता है, डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है सबसे पहले ये समझो। नाइन्थ क्लास में तुम पढ़े हो तो उसमें आपने पढ़ा था कि डिफ्यूजन एक ऐसी एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कि क्या होता है, दो सब्सटेंस एक दूसरे के साथ क्या होता है, इंटरमिक्स होते हैं। तो जहां कहीं भी अगर एक सब्सटेंस दूसरे सब्सटेंस के साथ इंटरमिक्स होता है, हम लोग उसी को क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन बोलते हैं। तो सेम कंसेप्ट यहां भी है कि अगर कोई दो सॉल्यूशन लिया गया है, दोनों सॉल्यूशन अलग-अलग जगह पे लिया गया है, मतलब एक कंटेनर में पार्टिसिपेट कर दिया गया है और एक यहाँ सॉल्यूशन नंबर वन और सॉल्यूशन नंबर टू इस तरीके से लिया गया है, और बीच में एक हम मेम्ब्रेन लगा दें, है ना, बीच में क्या करें, एक मेम्ब्रेन, लेकिन ऐसा मेम्ब्रेन है जहां से कि इसके मॉलिक्यूल्स यहाँ और इसके मॉलिक्यूल्स यहाँ आसानी से जा सकते हैं। तो जब इसके मॉलिक्यूल्स सॉल्यूशन वन के मॉलिक्यूल्स सॉल्यूशन टू के अंदर और सॉल्यूशन टू के मॉलिक्यूल सॉल्यूशन वन के अंदर बिल्कुल आसानी से आ सकते हैं, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, डिफ्यूजन। जैसे कि सामने देखो क्या कह रहा है, सबसे पहले इसका डेफिनेशन देखो, डिफ्यूजन का क्या कह रहा है, कह रहा है कि movement of any substance from the region of their higher concentration to lower concentration. Concentration का मतलब क्या हो रहा है कि सॉल्यूट और सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स का ज्यादा या कम होना। तो जाहिर सी बात है कि जहां कंसंट्रेशन हाई, हायर होगा, जहां मॉलिक्यूल्स ज्यादा होंगे, तो वहां से कम की ओर फ्लो कर जाएंगे। अब मान लो ये सॉल्यूशन वन है और ये सॉल्यूशन टू है, ठीक है, तो सॉल्यूशन टू है और इसके पार्ट्स देखो, ये जो मेम्ब्रेन लगा हुआ है, ये मेम्ब्रेन, ये मेम्ब्रेन के जो होल्स है वो थोड़ा ज़्यादा है, पोर जो है ना वो बड़ा बड़ा है, तो इससे सॉल्यूशन, सॉल्यूट और सॉल्वेंट दोनों के ही पार्टिकल्स जो है वो बहुत ही ईजिली इधर की ओर मूव कर रहे हैं, इधर की ओर आ रहे हैं। और सॉल्यूशन वन के भी जो पार्टिकल्स हैं सॉल्यूट और सॉल्वेंट, वो भी बहुत ही आसानी से सॉल्यूशन टू के अंदर चले जा रहे हैं। और ये मूवमेंट तब तक होती है जब तक कि दोनों की कंसंट्रेशन बिल्कुल सेम ना हो जाए, दोनों साइड बिल्कुल इक्वल ना हो जाए, ठीक है, इज दैट ओके। तो इसको हम लोग बोलते हैं डिफ्यूजन। और बिल्कुल सिमिलर ही एक चीज है जिसका नाम है ऑस्मोसिस। तो ऑस्मोसिस क्या होता है कि सेम सेटअप लेंगे, आपके सामने हमने लिया है, ठीक है, देखो यहाँ सामने, तो ये एक सेम सेटअप लेंगे, लेकिन बस अंतर यहाँ डिफ्रेंशिएशन क्या करना है कि मेम्ब्रेन को डिफर कर देना है। मेम्ब्रेन जो यहाँ लिया जाता है उस मेम्ब्रेन का नाम होता है S P M। S P M का मतलब क्या होता है? सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। सेमी का मतलब होता है अर्ध, परमिएबल का मतलब होता है पारगम्य, पारगम्य का मतलब जिससे कि आर पार जा सके, मेम्ब्रेन का मतलब झिल्ली, मतलब अर्ध पारगम्य झिल्ली, मतलब वैसा मेम्ब्रेन, वैसा झिल्ली जिससे कि कुछ मॉलिक्यूल्स को जाने दे और कुछ को रोक ले, माने आधा को ही जाने दे, कुछ को ही जाने दे। तो ऐसी स्थिति में एसपीएम और सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन उसी को कहते हैं। यही एसपीएम यहाँ लगाया हुआ है, तो देखो इससे तो थोड़ा सा होल इसमें कम है, ठीक है। ये जो बना हुआ होता है वो एनिमल मेम्ब्रेन्स का होता है, हालांकि ये पहले होता था एनिमल मेम्ब्रेन्स का वाटर को फिल्टर करने के लिए, लेकिन अब जो है ना इतना टेक्निकल, अ, ये टेक्नोलॉजी ना डेवलप कर गया है, विकास कर गया है कि अब केमिकल सब्सटेंस का भी लिया जाता है, सेलोफोन का, सेलुलोज एसीटेट का, है ना, बहुत सारे ऐसे चीज़ है, है ना, आयरन, अ, फेरोसाइनाइड का ऐसे लिया जाता है, फेरोसाइनाइड का भी लिया जाता है ये मेम्ब्रेन, और इस मेम्ब्रेन का होल्स बहुत ही छोटा होता है, ठीक है। अब देखिए सॉल्यूशन वन और सॉल्यूशन टू है, ठीक है ना। इस सॉल्यूशन टू में सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा है। सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने की का मतलब है, सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने का मतलब है कि सॉल्यूट की कम होना, समझ में आ रहा है ना, सॉल्यूट के मॉलिक्यूल्स का कम होना, क्योंकि जब सॉल्यूट की कंसंट्रेशन बढ़ती है तो सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन खुद ही घट जाती है। क्योंकि सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में सॉल्यूट भी धीरे धीरे बढ़ रहा है तो सॉल्यूशन के अंदर सॉल्यूट का बढ़ना अर्थात कि उसी सॉल्यूशन के अंदर सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन का घटना। तो यहाँ जो है वो कंसंट्रेशन लेवल डिफरेंट है, यहाँ मान लो हाई है और यहाँ मान लो लो है, यहाँ लो कंसंट्रेशन है, हम लिख दे रहे हैं, यहाँ लो सी ओ एन सी, यहाँ क्या है हाई सी ए एन सी, यहाँ हाई कंसंट्रेशन है। तो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स जो है वो इधर की ओर आएंगे, तो इस सॉल्यूशन के अंदर जो सॉल्वेंट होंगे वो धीरे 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 हाई से लो की ओर आएंगे, इधर की ओर। लेकिन तो कहो कि सर इधर से भी इधर जाएगा, नहीं जाएगा, क्योंकि हमेशा जो है वो हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ फ्लो करेगा, क्योंकि उधर ज़्यादा प्रेशर होगा, इधर से ज़्यादा प्रेशर होगा। देखो हम दिखा रहे हैं, इधर ज़्यादा प्रेशर है, इधर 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 से उधर मूव कर रहा था, इधर ज़्यादा प्रेशर है, अब इधर से इधर की ओर मॉलिक्यूल्स प्रेशराइज कर रहा है, तो कुछ ना कुछ मॉलिक्यूल्स जो वो ड्रॉप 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 बूंद बूंद इधर की ओर जाना आएगा, इधर की ओर मॉलिक्यूल्स आएंगे, ठीक है। तो कहो कि सर इधर से क्यों नहीं जा रहा है, अरे इधर तो सॉल्यूट ज़्यादा है इसलिए तो इस सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन कम है। तो हम बता रहे हैं कि सॉल्वेंट को आने देगा पर सॉल्यूट को ना तो इधर से इधर आने देगा ना इधर से उधर जाने देगा। सॉल्यूट ना इधर जाएंगे ना इधर आएंगे, क्यों नहीं? क्योंकि अभी अभी हमने कहा कि अर्धपारगम्य झिल्ली का मतलब कुछ ही मॉलिक्यूल्स को आने देगा। तो कौन से मॉलिक्यूल्स को आने देगा? तो सॉल्वेंट को मॉलिक्यूल्स को आने देगा और सॉल्यूट के मॉलिक्यूल्स को रोक लेगा। क्यों रोकेगा? क्योंकि सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स जो होते हैं वो छोटा होते हैं सॉल्यूट के मॉलिक्यूल्स के रिस्पेक्ट में, और सॉल्यूट की जो मॉलिक्यूल्स होती है, सॉल्यूट जनरली सॉलिड में होते हैं ना, और सॉल्वेंट जो होते हैं वो लिक्विड में पाए जाएंगे, जैसे कि मतलब वाटर होंगे, यूनिवर्सल सॉल्वेंट ग्रुप में वाटर होंगे, अल्कोहल होंगे, मतलब जनरली जो हमेशा नहीं हो रहा है, हमने ऐसा नहीं कहा हमेशा। अब सॉल्यूशन के सारे कंसेप्ट को, सारे लेक्चर को देखिए, सारा चीज़ क्लियर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ जो है वो लिक्विड चीज़ें जो आएंगी वो तो आसानी से पार करेंगे, लेकिन उसके जो सॉलिड पार्टिकल्स जो थोड़ा फाइन बड़ा होगा वो थोड़ा फाइन पार्टिकल्स को यहीं रोक देगा। बोले तुम लोग कहाँ, तुम लोग यहीं रुक, और उसमें से वाटर मॉलिक्यूल्स या कोई वो चीज़ ऐसा होगा वो इधर की ओर धीरे धीरे आ जाएगा। हाई प्रेशर होने की वजह से इधर की ओर मॉलिक्यूल्स आ जाएगा। तो इसी को बोलते हैं ऑस्मोसिस। क्या बोलते हैं? ऑस्मोसिस। मतलब कि हायर कंसंट्रेशन वाले सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स को लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जो फ्लो करने की प्रोसेस होती है उसी को हम लोग OSMOSIS प्रोसेस कहते हैं। जैसे देखो यहाँ सामने सेम चीज लिखा हुआ है, movement of solvent molecules from region of its higher concentration, मतलब यहाँ से टू लोअर कंसंट्रेशन यहाँ के लिए through a semi permeable membrane, इसके द्वारा उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एसपीएम, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। और इस पूरी घटना को क्या कहते हैं, ऑस्मोसिस। Is that okay? बहुत ही अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लें। हम लोग नेक्स्ट कंसेप्ट देखते हैं। तो अब क्वेश्चन ये उठता है कि क्या सर ये OSMOSIS प्रोसेस को रोका जा सकता है? बिल्कुल रोका जा सकता है। तो वो कैसे रोकते हैं? तो रोकते हैं, उस प्रेशर का नाम है ऑस्मोटिक प्रेशर। क्या नाम है? ऑस्मोटिक प्रेशर। एक प्रेशर है जिसका नाम है ऑस्मोटिक प्रेशर। उस प्रेशर को हम लोग लगा करके OSMOSIS प्रोसेस को रोक सकते हैं। कैसे रोकते हैं, क्या होती है, चलो देखते हैं। पहले इसका आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, अब इसको देखते हैं, इसको रोकने का उपाय बताते हैं कि कैसे रोकते हैं ना। बहुत ही ज़बरदस्त है और ये सारी चीज़ें थियोरेटिकल है, इसमें बहुत ही कम आ, मतलब कि वैसा कुछ न्यूमेरिकल वगैरह है, बहुत ईजी वे में आपको समझ में भी आ जाएगा। Is that okay? तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ एक यहाँ लगाते हैं ऑस्मोटिक प्रेशर। क्या लिखते हैं? ऑस्मोटिक प्रेशर। और इसको हम लोग पाई से डिनोट करते हैं, ऐसे पाई से। Is that okay? और इसका डेफिनेशन क्या देते हैं, पहले हम लोग कंसेप्ट समझते हैं, फिर कंसेप्ट के अकॉर्डिंग डेफिनेशन बना लेंगे, ठीक है। चलो आ जाओ। तो ये रहा यहाँ इस तरीके से, हाँ, एक हम बीकर बना लिए यहाँ ऐसे, कोई प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं। हम्म, साथ में आप भी बनाएंगे ऐसे, यहां से आगा, ठीक है। ये हो गया सॉल्यूशन वन के लिए। यहां हम लोग लगा दिए S P M, S P M, समझ गए ना, सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। अभी यहां से ये आ गया इधर की ओर ऐसे, ठीक है, और ये रहा solution 1, और यहां हमने बना दिया क्या, solution 2। थोड़ा सा अच्छे से, है ना, क्योंकि सर आप जो लिखते हैं बहुत फास्ट लिखते हैं, बोलते भी हैं फास्ट, समझ में नहीं आता, इस कारण थोड़ा धीरे लिखिए। solution 2 यहाँ हो गया solution 1। अब यहाँ हम एक पिस्टन लगा दें, ये पिस्टन नहीं, पिस्टन ऊपर से इधर की ओर ऐसे, ठीक है। अब इस पिस्टन का जो नॉर्मल जो प्रेशर होगा इसके ऊपर जो लगाएगा वो 1 एटीएम होगा। कितना होगा, 1 एटीएम। जब हम लोग कोई प्रेशर, एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं, no extra pressure, no extra pressure, लेकिन तब, तब osmosis होगी। This time osmosis is takes place, लिख दे रहे हैं, this time osmosis is, osmosis is what takes place. हाँ, अभी osmosis होगा, लेकिन जब हम लोग एक्स्ट्रा प्रेशर लगा देंगे, अब इससे थोड़ा ज़्यादा प्रेशर लगा देंगे, अब ये चीज़ यहाँ आ जाएगा, ठीक है। जब इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा प्रेशर लगा देंगे तो जो मॉलिक्यूल्स इधर से इधर की ओर मूव कर रहे थे वो स्टॉप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। जैसे इधर से मॉलिक्यूल्स इधर आ रहे थे, इधर कंसंट्रेशन सॉल्वेंट का लो था, सॉल्यूशन से सॉल्वेंट के कुछ मॉलिक्यूल्स इधर की ओर आ रहे थे, ठीक। अभी इधर से तुम दबा दिया, थोड़ा प्रेशर ज़्यादा लगा दिया, तो जो भी कंसंट्रेशन है इधर का, तो इधर का मॉलिक्यूल्स को थोड़ा ताकत मिल गया, इधर से भी लगाना शुरू कर दिया, तो इधर से जो मूवमेंट ही है स्टॉप हो जाएगी यहीं, इधर से ये भी, चूंकि इधर प्रेशर अब ज़्यादा हो रहा है। तो क्या लिख सकते हैं डेफिनेशन में कि the extra pressure, the extra pressure which can stop the process of osmosis is known as osmotic pressure, है ना। तो हम लोग यहां लिख लेंगे क्या कि the extra pressure Which can, which can stop the process osmosis is called क्या? Osmotic pressure. और यही ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो हमारा फोर्थ नंबर कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। फोर्थ नंबर कॉलिगेटिव क्या है? Property. Is that okay? Okay sir. अब ये जो पाई जो होता है, जो तुम पाई देख रहे हो, जो पाई जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है मोलैरिटी के, याद रखना मोलैरिटी, मोलैरिटी के, ठीक है। और ये पाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, किसके प्रोपोर्शनल होता है? टेम्परेचर के। तो पाई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल एम टी के होगा, बिल्कुल होगा सर। और आर हम लोग ले लेते हैं गैस कांस्टेंट, क्या ले लेते हैं? Gas constant. तो pi is equal to M R T हो जाएगा, एम आर टी, और एम बराबर सी हम लोग लिखते हैं, लिख सकते हैं। तो पाई बराबर क्या हो जाएगा? सी आर टी। यही फॉर्मूला ना आपको दिया हुआ है बुक में, pi is equal to C R T. अब ये सी क्या है? याद रखना मोलैरिटी ही है सी। अब मोलैरिटी इज इक्वल टू क्या होता है बाबू, आपको मालूम है। मोलैरिटी इज इक्वल टू, हम लिख दे रहे हैं, moles of solute upon volume of solution in क्या? लीटर। मालूम है ना, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन क्या बाबू? लीटर। तो ये जो है अब हम लोग इस पे इसको एडजस्ट कर लेंगे। तो क्या लिखेंगे देखो, तो pi is equal to moles of solute, तो क्या हो जाएगा N two by volume of solution, मतलब कि भी। तो C is equal to मतलब कि M is equal to N two by V लिख सकते हैं, और एन टू क्या हो जाएगा? R T. Is that okay? तो पाई इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, देखो pi into V is equal to क्या हो जाएगा? एन टू आर टी होगा ना। पाई भी यहां मल्टीप्लाई कर दिए तो एन टू आर टी, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं। अब आपको मालूम है कि N two is equal to क्या होता है, number of moles of solute है, तो वो कैसे निकालते हैं? Given mass by real mass, W two by M two. तो pi into V is equal to क्या हो जाएगा, W two by M two into R two. तो अगर एम टू निकालना रहे, मास निकालना रहे, मास ऑफ सॉल्यूट निकालना रहे, तो क्या कर दोगे, W two R T by क्या हो जाएगा, पाई इंटू भी। और इसी पे आपको न्यूमेरिकल ज्यादातर आता है। Is that okay?
तो आप इस ये फोर्थ नंबर और ये जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी था ऑस्मोटिक प्रेशर, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलो तो इसके बाद अब हम लोग समझेंगे इसके ऊपर एक न्यूमेरिकल, एक क्वेश्चन देते हैं और हम लोग दोनों ही मिलके इसको हम लोग सॉल्व करेंगे, बनाएंगे। Is that okay? मिटा रहे हैं, चलो बहुत ही इजी प्रॉब्लम रहेगा, आप उसको बना करके हमको दिखाएंगे। चलिए तो ये रहा एग्जाम्पल। ओके, आपके सामने एक प्रॉब्लम है, अब इसको कैसे सॉल्व करोगे बताओ। तो सबसे पहले हम अक्सर क्या कहते हैं तुम लोगों को कि जो दिया हुआ है उसका रिजल्ट निकल लिख लो और निकालना क्या है उसके बारे में कंसिडर करो। तो देखो इसके बारे में क्या क्या दिया हुआ है, तो आपको पता नहीं है कैसे निकालना है। इसमें मास ऑफ प्रोटीन, देखो क्या क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि 200 centimetre cube of an aqueous solution of a protein, मतलब कि एक्वस सॉल्यूशन वाटर के अंदर मिलाया हुआ प्रोटीन को 200 centimetre cube of an aqueous solution of a protein contains 1.26 gram, 1.26 gram of the protein. The osmotic pressure of a such a solution is 300 Kelvin is found to be 2.57, uh, into 10 to the power minus 3 bar. Calculate the molar mass. अर्थात कि M2 is equal to what. सबसे पहले लिख लो चुपचाप से, यहाँ भी दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 200 सेंटीमीटर क्यूब, इसको लीटर में चेंज करो, 200 बाई 1000 को करोगे तो 2 पॉइंट आ जाएगा जीरो टू, जीरो पॉइंट टू, कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं। अब आगे चलिए, aqueous solution of a protein contains 1.26 gram, W2 is equal to 1.26 gram. The osmotic pressure of a solution, temperature आपको अगला ही टर्म्स में दे दे रहा है 300 केल्विन, और तुम्हारा ऑस्मो ये वहां दिया हुआ है is found to be 2.57 into ten to the power minus three. तो क्या दिया हुआ, osmotic pressure of a such a solution is temperature इतना दिया दिया तुमको, और is found to be pi की वैल्यू तुमको दे दिया, ऑस्मोटिक प्रेशर है ना, ऑस्मोटिक प्रेशर दे दिया तुमको, पाई इज इक्वल टू कितना हो गया 2.57 into ten to the power minus three bar. Is that okay? और तो कुछ नहीं देखा, अब सीधा हिसाब से एम टू पूछ रहा है तो आप निकाल सकते हैं, आर, आर बराबर तो मालूम है 0.083 होता ही है गैस कांस्टेंट की वैल्यू। अभी अभी एम टू बराबर हमने फॉर्मूला लिखा था, क्या लिखा था आपको याद है, नहीं भी याद है तो आप बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं पाई सी आर टी करके। तो M two is equal to क्या था, W two R T by pi into V, यही था ना।
W two R T by pi. तो इसी फॉर्मूले पे आप सेट कर देंगे, M two is equal to W two कितना है one point two six into R zero point zero eight three into temperature कितना है three hundred kelvin divided by pi कितना है two point five seven into ten to the power minus three into कितना हो जाएगा भी वॉल्यूम कितना है जीरो पॉइंट टू। तो M two is equal to कितना आ जाएगा बाबू इकसठ जीरो बाईस ग्राम पर मोल। आप इसका ये कर लेंगे तो आंसर इतना आ जाएगा हंड्रेड परसेंट। ये भी कैलकुलेशन तो आप कर सकते हैं भाई, हम तो कहते हैं कि एच डब्ल्यू में तुम कैलकुलेशन ही करके बताओ कि तुम्हारा कितना आता है, इतना आता है या नहीं आता है, नहीं आता है तो हमको बताओ फिर, ठीक है। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट लो, अगर बनाना होगा तो इसी तरीके से बनाओगे तुम। नेक्स्ट जो है वो हम लोग अब जानेंगे रिवर्स ऑस्मोसिस के बारे में। तो रिवर्स ऑस्मोसिस क्या है, तो एक काम, रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है इसको पहले समझो। तो ऑस्मोसिस प्रोसेस के बारे में आप जानते हैं क्या कि सॉल्यूशन के मॉलिक्यूल्स में जो सॉल्वेंट की मॉलिक्यूल्स की जो कंसंट्रेशन होती है जो हाई होती है, और जब सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन हाई हो और हायर कंसंट्रेटेड जो सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स हैं वो लोअर कंसंट्रेटेड की तरफ जो फ्लो करते हैं उसी को हम लोग ऑस्मोसिस बोलते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि ऑस्मोसिस प्रोसेस से ज़्यादा ऑस्मोसिस जो ऑस्मोटिक प्रेशर लगाते थे उस प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर लगा करके और इसी प्रोसेस को रिवर्स कर देंगे तो वो प्रोसेस क्या हो जाएगा, रिवर्स ऑस्मोसिस। और ये तीन तरीके से किया जा सकता है, ये तीन होता है हम लिख दे रहे हैं। पहला देखो, पहला जो होती है ना, ये यहाँ हम ये ब्लॉक में लिख रहे हैं, पहला होता है isotonic pressure. Isotonic pressure, isotonic pressure का मतलब होता है सेम प्रेशर। क्या होता है बाबू, सेम प्रेशर। इसमें पाई वन जो होता है वो क्या होता है, इक्वल होता है पाई टू के, मतलब सॉल्यूशन के दोनों साइड जो है प्रेशर बराबर होता है। फिर होता है हाइपोटोनिक, क्या होता है, hypotonic pressure. हाइपोटोनिक में क्या होती है कि पाई वन जो होती है ना वो स्मॉलर होती है किससे, पाई टू से। फिर क्या होता है कि हाइपरटोनिक होती है, क्या होती है, hypertonic pressure. Hypertonic pressure में क्या होगी कि जो वो पाई वन होगा वो ग्रेटर हो जाएगा किससे, पाई टू से। Is that okay. अब हम लोग इसी के बेसिस पे हम लोग रिवर्स ऑस्मोसिस को समझेंगे। रिवर्स ऑस्मोसिस क्या है, सेम पिक्चर बिल्कुल बनेगा यहां आपके सामने। Is that okay. इस तरीके से हम लोग यहां से ले जाएंगे, यहां ये हो गया एसपीएम, और यहां से एक लेके आ गया, हम यहां लेके चले गए। अभी यहां ये रहा पिस्टन, है ना। अब यही प्रेशर को हम लोग बढ़ा देंगे। अब देखो यहाँ, यहाँ हो गया सॉल्यूशन वन, और यहाँ भी हम लोग ले लिए, यहाँ हो गया सॉल्यूशन, यहाँ हो गया सॉल्यूशन टू। बस इसमें थोड़ा सा चेंजिंग लाएंगे, ऐसे कर देंगे। यहाँ एक कंटेनर रख देंगे और इसी से जो है वो वाटर मॉलिक्यूल्स यहाँ से निकल जाएंगे। प्योर वाटर है ना, कौन सा वाटर? देखो रिवर्स ऑस्मोसिस क्या है। रिवर्स ऑस्मोसिस इसी को बोलते हैं आरओ वाटर। आप लोग जनरली सुनते होंगे किसी किसी के मुंह से कि भाई हम तो रिवर्स ऑस्मोसिस मतलब कि आरओ वाटर ही पीते हैं। आरओ वाटर क्या है, कैसे काम करता है, कैसे मतलब प्यूरिफाइड किया जाता है, बहुत सिंपल मेथड है। देखो ये ज़्यादातर जो यूज किया जाता है वो अरब कंट्री वगैरह में यूज किया जाता है या वैसे जगहों पे यूज किया जाता है जहाँ की वाटर जो है, जहाँ की जो पानी है वहाँ के पानी में ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्ट मौजूद है, वो सॉल्टी वाटर है। तो सॉल्टी वाटर को डिसेलाइनेशन कहते हैं उसको। डिसेलाइनेशन करने के लिए मतलब उसको उसमें से सॉल्ट मॉलिक्यूल्स को हटाने के लिए जो प्रोसेस इस्तेमाल किया जाता है उसी को कहते हैं रिवर्स ऑस्मोसिस। ऑस्मोसिस प्रोसेस तो हमने बताया ही इस लेक्चर के अंदर। अब जो है सो हम अ, अ, रिवर्स ऑस्मोसिस के बारे में बात करेंगे। तो रिवर्स ऑस्मोसिस में क्या होता है कि जो प्रोसेस ऑस्मोसिस हो रही है जिसमें कि क्या हो रहा है कि हायर कंसंट्रेशन से सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स लोअर कंसंट्रेशन की तरफ जा रहा था, तो हम लोग क्या करेंगे कि एक इम्प्योर सॉल्यूशन ले लेंगे यहाँ, और यहाँ भी इम्प्योर सॉल्यूशन ले लिए। अब क्या करेंगे, या फिर यहाँ प्योर भी सॉल्यूशन है, तो ऐसी स्थिति में हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ बहुत ज़्यादा प्रेशर बढ़ा देंगे। कौन सा प्रेशर, कौन सा प्रेशर? ऑस्मोटिक प्रेशर को। तो पता है ना, अभी हमने बताया कि ऑस्मोटिक प्रेशर किसके लिए होता है, ऑस्मोसिस को रोकने के लिए। लेकिन उससे भी ज़्यादा अगर प्रेशर अगर हम लगा रहे हैं तो ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर को क्या कहता है, हाइपरटोनिक। तो हाइपरटोनिक प्रेशर लगा करके जैसे ही लगाएंगे तो जा-, जितना भी इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स होंगे सारे सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स क्या होंगे, इस पारगम्य में जो झिल्ली थी, एस पी एम थी, इसके ऊपर सब जाकर के टकराएगा। और उसके बाद और क्या होगा कि लोअर ही था सही, पर इसमें से सारे मॉलिक्यूल्स जो सॉल्वेंट के होंगे वो धीरे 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 यहाँ आना शुरू हो जाएंगे। Is that okay?
अब इसके अंदर जब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स आएगा, मतलब प्योर वाटर आना शुरू हुआ, तब यहाँ से एक टैप नल लगा देंगे जो कि इसके द्वारा सारा वाटर यहाँ कलेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर पे जो ऑस्मोसिस प्रेशर को रोका जाता है, उस ऑस्मोटिक प्रेशर से ज़्यादा प्रेशर लगा करके और ऑस्मोसिस प्रोसेस को उल्टा अगर करवाया जाता है तो उसी को हम लोग रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं। क्या कहते हैं? Reverse osmosis. और ये ज़्यादातर डीसेलाइनेशन, हमने क्या कहा, डीसेलाइनेशन करके प्योर वाटर को बनाने में इस्तेमाल किया जाने वाला एक प्रोसेस है। इज दैट ओके? कोई प्रॉब्लम नहीं। तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इसका डेफिनेशन में कि more pressure is exerted on, more pressure is exerted on from osmotic pressure on a osmosis, on a osmosis is known as reverse osmosis. मतलब कि ऑस्मोसिस से जो प्रेशर पे ऑस्मोसिस हो रही थी उससे ज़्यादा प्रेशर लगा करके उसी को उल्टा करवाना ही रिवर्स ऑस्मोसिस है। इज दैट ओके? तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो आई होप कि आप बहुत ही अच्छे से osmosis, osmotic pressure, isotonic pressure, hypertonic pressure, hypotonic pressure और उसके कैलकुलेशन से रिलेटेड सारे कंसेप्ट को क्लियर किया। रिवर्स ऑस्मोसिस भी बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा आपको, और बहुत ही ईजी चीज़ है, बहुत ही छोटा चीज़ है। तो इस लेक्चर के अंदर इतना ही, और जल्दी हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारा है, एबनॉर्मल मोलर मास से रिलेटेड, वांट हॉफ फैक्टर से रिलेटेड। ये आप वेट करेंगे, जल्दी हम लोग उस लेक्चर को लेकर आएंगे और जल्दी मिलेंगे उस लेक्चर के अंदर। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।